नमस्कार, मैं हूं रॉबिन सिंह जूनियर, पूर्व भारतीय टेस्ट क्रिकेटर। आज मैं Delhi Knowledge Track के प्लेटफॉर्म से फास्ट बॉलर के बारे में कुछ बातें करना चाहता हूं और एक तेज गेंदबाज के रूप में मैंने अपना टेस्ट क्रिकेट की शुरुआत की। दिल्ली से मैं रणजी ट्रॉफी का के लिए खेला हूं और उसके अलावा मैंने जो भारतीय टीम का जो टेस्ट क्रिकेट में प्रतिनिधित्व किया उसमें सचिन तेंदुलकर, सौरव गांगुली, अजरुद्दीन कप्तान थे और राहुल द्रविड़ जिस तरीके जैसे खिलाड़ी थे, जिसमें फास्ट बॉलर की अगर बात की जाए तो श्रीनाथ और वेंकटेश्वर वेंकटेश्वर प्रसाद थे। देखिए, सबसे पहले फास्ट बॉलर के लिए फिट फिट होना बड़ा ज़रूरी है। अगर कोई फास्ट बॉलर अगर फिट है और फिजिकली तौर पर उसका मजबूत होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फास्ट बॉलिंग एक ऐसा फील्ड है जिसमें आपको एक एक फिटनेस के साथ ही उतरना पड़ता है आपको हर तरीके से, क्योंकि इंजरी फ्री फास्ट बॉलिंग करने के लिए आपकी फिटनेस का लेवल जो है बहुत बढ़िया होना चाहिए। दूसरी चीज़ ये है कि आपको उसके लिए वर्कआउट करना है। वर्कआउट किस तरह से करना है आपको, देखिए आपको स्टेम आपके अंदर स्टेमिना होना चाहिए, आपके अंदर फिजिकल स्ट्रेंथ होनी चाहिए, आपके आपके अंदर जो है एक जो बॉडी में जो रिफ्लेक्सेस तेज़ी ला, लाने के लिए आपके पास स्पीड वर्क होना चाहिए। ये सब चीज़ें एक फास्ट बॉलर में बड़ा काम करती हैं। दूसरी चीज़ ये है कि फास्ट बॉलिंग जब शुरू की जाती है तो उसको रनअप, जो रनअप एक मेन चीज़ होती है फास्ट बॉलिंग के लिए। अगर आप रनअप पर अच्छा दौड़ते हैं तो मुझे लगता है कि फास्ट बॉलर जो है एक एक अच्छा रिदम पाता है। उसके बाद कोई रनअप से रिदम आता है, उसके बाद जब आप जब बॉल को डिलीवर करने जाते हैं आपको वहाँ पर सही तरीके से लोडिंग करनी आनी चाहिए, अपना बॉडी का बैलेंस, बॉडी का जो रिदम है वहाँ पर अपना आना चाहिए, तभी आप एक अच्छी बॉल डिलीवर कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें एक फास्ट बॉलर में ज़रूर होनी चाहिए और उसके लिए फिर प्रैक्टिस की ज़रूरत पड़ती है। आप रेगुलर प्रैक्टिस करें, विकेट लगा करके जिस तरह से, क्योंकि किसी भी फास्ट बॉलर को या किसी भी फील्ड में अगर आप देखोगे तो उसमें प्रैक्टिस का एक बहुत बड़ा रोल है। अगर आप रेगुलर प्रैक्टिस करते हैं और सही कहते हैं कि perfect practice makes a perfect perfect man, तो उस चीज़ को थोड़ा ध्यान में रखना चाहिए, तभी तभी एक आप एक अच्छे फास्ट बॉलर बन सकते हैं। अगर बात की जाए भारतीय तेज़ बैटरी की इस वक्त, तो आप तीनों फास्ट बॉलर की को देखें, तीनों बहुत ही फिट हैं जिस तरह की वो गेंदबाजी कर रहे हैं world cup में। तो किसी भी फास्ट बॉलर के लिए ये बहुत बड़ी चीज़ है कि वो फिट होना बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा उसकी जो फिजिकल जो जो एक फ़िज़िकल मजबूती है, एक शारीरिक मजबूती होना बहुत ज़रूरी है। रनअप अच्छा होना चाहिए और उसके अलावा आपको जो बॉल डिलीवर करते समय आपका जो है रिदम, आपका जो एक बैलेंस, बॉडी का बैलेंस, वो बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले हम लेते हैं कि बॉल को किस तरह से ग्रिप करना है, बॉल को किस तरह से होल्ड करना है। हम बॉल को जो है सीम के दोनों तरफ हमारी जो जो ये फिंगर्स हैं ये होनी चाहिए। हमारा जो है जो थंब है, थंब जो है सीम के इस तरह से होता है। तो इसको हमको जब रखना है बॉल डिलीवर करने से पहले, दोनों हमारी जो उंगलियां हैं ये दोनों सीम के दोनों तरफ होनी चाहिए। उसके अलावा फिर हमारा थंब जो है इस तरह से होना चाहिए। तो ये दोनों जैसे आप देख रहे हैं इस तरह से होती है। उसके बाद जब हम रनअप पर दौड़ते हैं, पहली चीज़ तो ये है कि आप किस तरह से होल्ड करते हैं बॉल को, पहली बात तो ये हुई। उसके बाद हम जो है रनअप पर दौड़ते हैं तो रनअप पर दौड़ना ना एक रिदम के साथ होना चाहिए। आप आप छोटे बड़े कदमों से नहीं दौड़ना, आपको एक रिदम के साथ बॉलिंग क्रीज तक जाना है। तो आप उस रिदम के साथ जाइए। उसके बाद फिर उसके लिए आपको तैयारी करनी पड़ती है, रिदम भी ऐसे ही नहीं आ जाता। उसके बाद फिर आप बॉल को जब डिलीवर करते हैं तो हमारा जो बॉलिंग का जब जाना, हम जंप करने के साथ हमारा जो है इस तरह से पैर पर आप आएंगे और आप उस टारगेट को देखेंगे जहां पर आपको बॉल को डिलीवर करना है। आपका ये बॉल, इसको नॉन बॉलिंग आर्म कहते हैं, ये बॉलिंग आर्म कहलाता है। नॉन बॉलिंग आर्म का बहुत बड़ा रोल होता है क्योंकि नॉन बॉलिंग आर्म जब, जब जिस तरफ दिशा में डायरेक्शन देता है उस तरफ हम हमारी बॉल की डायरेक्शन बिल्कुल ठीक रहती है। तो कोशिश हमारी यही रहती है कि जब हम बॉल नॉन बॉलिंग आर्म हमारा आता है तो उस बॉल को जहां आपको बॉल को हिट करना है उस डायरेक्शन में आपको उसको इंडिकेट करना है और उसके बाद आप फिर उसके बाद पूरा फिनिशिंग करते हैं जिसको फॉलो थ्रू कहते हैं। तो ये एक प्रक्रिया है और उसके बाद आपको दौड़ते हुए आगे तक चले जाना उसी पेस के साथ। तो ये पूरा एक बॉलिंग का प्रक्रिया है। इसके लिए आपको थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन ये अगर ये सब बैलेंस आपकी बॉडी के साथ है तो एक आप अच्छे फास्ट बॉलर बन सकते हैं। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि भारतीय टीम के जो तीन तेज़ गेंदबाज खेल रहे हैं उनकी क्या क्या खासियत है, किस तरह का उनका रनअप है, किस तरह से वो बॉल डिलीवर करते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं बुमराह को। बुमराह का आपने देखा होगा कि बॉलिंग में जब आप रनअप पे दौड़ते हैं तो दो तीन तरीके से बॉलर दौड़ते हैं। कई लोग बॉल को हाथ में अपना लेकर के दौड़ते हैं, कई लोग, बुमराह की अगर बात की जाए तो बुमराह हाथ में बॉल को ऐसे रख के दौड़ते हैं और उनका थोड़ा रन अप की बात की जाए, रन रन अप उतना उनका स्मूथ नहीं है, वो थोड़ा जंप करके दौड़ते हैं। आपने देखा होगा कि वो ऐसे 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 करके दौड़ते हैं। तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि कि जो उनका रनअप है वो थोड़ा सा लगता है कि उस तरीके से जो एक बेसिक चीज़ें होती है उतनी नज़र नहीं आती उनके रनअप में। और उसके बाद जिस तरह से वो उनका जब बॉल डिलीवर करने का है तो वो जो लोडिंग भी करते हैं तो उनका हाथ बिल्कुल स्ट्रेट ऐसे जाता है पहले वाला और दूसरा फिर इधर चला जाता है। तो अगर क्रिकेट के लिहाज से देखा जाए तो अगर बेसिक के बेसिक्स क्रिकेट की बेसिक्स पर देखा जाए तो उतना आ, लगता है कि बुमराह उतने बेसिक के मामले में फिट नहीं बैठते, लेकिन फिर भी उनका सबसे बड़ा जो प्लस पॉइंट है उनका ये है कि वो बॉल को डिलीवर अच्छा करते हैं। उनके पास दो तीन हथियार बहुत अच्छे हैं, जिस तरह से वो यॉर्कर डालते हैं, बाउंसर डालते हैं, वो वो उनके हिसाब से बहुत बढ़िया हैं और जिस तरह से वो अटैक करते हैं बल्लेबाज पर वो बिल्कुल अलग है। दूसरे बॉलर हैं मोहम्मद शमी। मोहम्मद शमी के बारे में मैं ये कहना चाहूँगा, मोहम्मद शमी अगर रनअप से देखा जाए तो रनअप पर बहुत स्मूथ दौड़ते हैं, उनका बहुत बढ़िया स्मूथ रनअप है। उसके अलावा वो जब बॉल डिलीवर करते हैं तो डिलीवर करने का भी बहुत अच्छा स्मूथ तरीका है उनका। एक जो क्रिकेट की जो बेसिक्स हैं उस पर बिल्कुल वो बिल्कुल खरे उतरते हैं। और उसके बाद उनकी बॉलिंग में सिर्फ एक खासियत है, जब बॉल डिलीवर करते हैं वो तो टिप से बॉल डिलीवर करते हैं, यहाँ से हिट भी करते हैं और एयर में स्विंग भी कराते हैं, तो दोनों चीज़ें उनके साथ मिलकर होती है। तो और इसलिए वो कई बार बाउंसर भी मारते हैं, तो बाउंसर मारने का भी तरीका उनका यही है कि वो सीम को ज़रा सा आके पुश करते हैं और जो कि बॉल अच्छा बाउंसर जाती है। तीसरे बॉलर हैं भुवनेश्वर कुमार। भुवनेश्वर कुमार की सबसे बड़ी खासियत ये है कि उनका जो रिस्ट है, रिस्ट बहुत बढ़िया काम करता है, जो जिससे वो स्विंग करते हैं। रिस्ट उनका हमेशा रिस्ट की पोजीशन, अगर आप वो आउट स्विंग करते हैं तो आपने देखा होगा उनकी रिस्ट की पोजीशन ये ऐसे रहती है डिलीवर करते हुए, और यहाँ से वो डिलीवर करते हैं और जैसी आउट इन स्विंग उन्होंने डालनी होती है तो इन स्विंग के लिए वो ये ये डिलीवर करते हैं। तो क्योंकि वो उनका जो है जो सीम की पोजीशन है वो फाइन लेग की तरफ होती है। आउट स्विंग में आपकी सीम की पोजीशन फर्स्ट या सेकंड स्लिप की तरफ रखनी पड़ती है। तो ये दोनों चीज़ें दोनों चीज़ें उनके फेवर में जाती हैं और वो उस तरह से वो काम करती हैं। तो ये ये जो है तीनों की अलग अलग खासियत है। अगर बात की जाए हार्दिक पांड्या की, तो हार्दिक पांड्या उस लिहाज से इन तीनों के मुकाबले के फास्ट बॉलर नहीं है, कोई एक ऑलराउंडर हैं। और जिस तरह की वो गेंदबाजी करते हैं वो थोड़ा हिट करके ज़्यादा हिट करके बॉल डालते हैं और थोड़ा छोटी छोटी बॉलों पर ज़्यादा भरोसा करते हैं। जैसे जैसे आपने देखा होगा कि कई मैचों में जब ज़्यादा बाउंसर मार रहे होते हैं बैट्समैन को, तो उनका उन, उनका जो एक्शन में वो है उनका, क्योंकि वो भी हिट करके डालते हैं और वो छोटा डालते हैं, तो उनका थोड़ा उतना इफेक्टिव नहीं है जितना तीनों और फास्ट बॉलर्स का है। वर्ल्ड का तो एकदम नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ इस टूर्नामेंट की अगर बात की जाए, इस टूर्नामेंट में बेस्ट अटैक है भारत भारत की तरफ से जो है। तीनों मीडियम पेसर अलग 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 किस्म के गेंदबाज हैं और अलग अलग तरह का उनका अटैक करने का तरीका है। तो अगर उन तीनों की बात की जाए तो इस वक्त ऑल ओवर अगर दूसरी टीमों के हिसाब से देखा जाए तो बहुत बढ़िया अटैक है अगर फास्ट बॉलिंग की बात की जाए तो। नहीं, एक समय ये होता था कि एक समय I was the quickest bowler in India, मैं और श्रीनाथ यही हम लोग थे। और उस वक्त के कप्तान जो कि लेट लेट हो अब मतलब उनके जो अब नहीं है रमन लांबा जी, उन्होंने बोला था दिल्ली के कप्तान होते कि Robin is the quickest bowler in India. तो मैंने उस वक्त काफ़ी तेज़ गेंदबाजी की थी, बहुत बल्लेबाजों के हेलमेट पे भी बॉल मारते थे। तो ये है कि ठीक है, अब वो समय तो जा चुका, लेकिन उस वक्त जो गेंदबाजी करने का एक जज्बा था, एज थी और उस जोश के साथ गेंदबाजी करते थे। लेकिन अब तो ये है कि हम जो लोग अब कर रहे हैं उनके बारे में ही बात करेंगे। हम लोग एक छोटे से गांव में पैदा हुए यूपी के, और वहाँ से क्रिकेट शुरू की। तो उस वक्त क्रिकेट के लिए, क्रिकेट की बॉल के लिए भी पैसे नहीं होते थे, तो वहाँ पर हम रेलवे लाइन से रेलवे लाइन से जो पत्थर होते हैं वो ले जाते थे और उसी से प्रैक्टिस किया करते थे। तो उस वक्त बहुत बढ़िया, गाँव में तो कोई सुविधा भी नहीं थी, तो धीरे धीरे हम वहाँ से खेलते खेलते रहे, स्कूल की क्रिकेट खेली, फिर कॉलेज में क्रिकेट खेली, लेकिन उस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था कोई भी। उसके बाद फिर हम हम लोगों ने, मैंने दिल्ली पुलिस को ज्वाइन किया, दिल्ली पुलिस से क्रिकेट खेलनी शुरू करी। यहाँ पर दिल्ली के अंदर जैसे जैसे हम लीग वगैरह डीडीसी लीग खेले और दूसरे टूर्नामेंट में खेले, उससे हम लोगों का थोड़ा नाम होना शुरू हुआ। उसके बाद फिर 93 में इंडियन टीम प्रैक्टिस कर रही थी यहाँ पर फिरोसा कोटला में, तो मैं भी बॉलिंग करने के लिए गया। तो वहाँ पर अजीत वाडेकर जब कोच होते थे तो वहाँ पर मैं बॉल की, सचिन मेरी बॉलिंग से काफ़ी प्रभावित हुए। उन्होंने मुझे कहा कि आप बॉम्बे आ जाएं, बॉम्बे से आप आप खे, खेलना, लेकिन मैं किसी वजह से बॉम्बे नहीं जा सका। उसके बाद फिर दिल्ली में मैं 94 95 के सीज़न में मेरा सिलेक्शन हुआ रणजी ट्रॉफी के लिए। पहले पहले मैच में मैं, क्योंकि मैं जो क्वार्टर क्वार्टर फाइनल खेला था अगेंस्ट बंगाल, उसमें मैं तीन विकेट निकाले और वहाँ से नेक्स्ट मैच में मैंने नौ विकेट लिए रणजी ट्रॉफी में। तो यहाँ से मेरी शुरुआत हुई। हालांकि मैं 94 में एक समय ऐसा भी होता था जब मैं भारतीय क्रिकेट टीम की बस के पीछे भी दौड़ता था कि मैं एक दिन इस टीम में इस इस बस में बैठूंगा बैठूंगा, लेकिन वो सपना मेरा 97 में जाके पूरा हुआ जब मैं रणजी ट्रॉफी खेलने के बाद 97 में इंडिया कैंप के लिए सेलेक्ट हुआ। तो हम लोगों का कैंप बेंगलोर में लगा और मैं उसी टीम की बस में बैठा हुआ था जिसमें सचिन तेंदुलकर भी थे और दूसरे प्लेयर थे। तो ये इस तरह से करके अपनी जर्नी पूछ हुई। लेकिन एक ये था कि एक जो पैशन था, पैशन इस चीज़ को यहाँ तक लाया, मेहनत करने का एक जज्बा था, वो मेहनत हम लोग करते रहे, क्योंकि बिना सुविधाओं के भी, बिना सुविधाओं के, बिना साधन के ये सारी मेरी जर्नी रही। आजकल के अगर बच्चों को देखते हैं, आजकल तो बहुत सारी अकेडमियाँ खुल चुकी हैं, बहुत सारी सब तरह की सुविधाएं हैं बच्चों के पास में, लेकिन उस समय कोई इस तरह की सुविधा नहीं होती थी और बड़ा मुश्किल होता था आपको क्रिकेट में अगर आगे जाना है तो। उस वक्त कोई बहुत ज़्यादा आपके लिए रास्ते नहीं थे, लेकिन आजकल बच्चों के पास बहुत ऑप्शन उपलब्ध हैं। आईपीएल आ गया, आईपीएल में आप खेल सकते हैं, रणजी ट्रॉफी खेल सकते हैं और दूसरी तरह की क्रिकेट खेल सकते हैं। आपको सारी सुविधाएं मिलती हैं अकेडमी में जा कर के, आपको विकेट मिलते हैं। तब उस समय तो एक ऐसा था कि उस वक्त आपको विकेट भी तैयार करने पड़ते, खुद रोल करना पड़ता था, खुद मैट लग, मैटिंग किट होते थे, मैट लगाना पड़ता था। तो उस तरह की काफ़ी दिक्कतें हमें उस वक्त झेलनी पड़ती थी। घर से भी ऐसे ये था कि गाँव से जैसे होता है कि बच्चे खेल रहे हैं तो उसी में जाके हमने खेलना शुरू किया, एक शौक़ बन गया। घर से तो कोई दिक्कत नहीं थी, खे, खेलने के लिए कोई दिक्कत नहीं थी, कोई विरोध नहीं करता था। लेकिन ये था कि हाँ, सुविधाएँ कुछ नहीं थी, सुविधाएँ नहीं थी, पैसे नहीं होते थे, बॉल ख़रीदने के लिए भी पैसे नहीं होते थे। तो अपना यही है कि रेलवे लाइन से पत्थर लाए, वही विकेट विकेट अपना बना के लकड़ी के बना लिए और गांव के किसी कल्लर वल्लर में और जो खाली जगह पड़ी होती वहाँ पर गेंदबाजी करनी है। तो उस तरह से गेंदबाजी कर करके हम लोग तो कंट्री के लिए खेले। कोई बताने वाला भी नहीं था, कोई कोच नहीं था, कोई ये बताने बेसिक चीज़ें बताने वाला नहीं था कि बॉल को कैसे पकड़ना है, कैसे आपको करना है। तो ये सारी चीज़ें उस वक्त आ, को मतलब कहीं तक दूर दूर तक नज़र नहीं आती थी। तो मैं वही कहना चाह रहा हूँ, और एक सिर्फ यही था, एक पैशन जो था, एक अंदर की जो लगन थी, वो ये इस इस मुकाम तक हमको लेके आई। देखिए, हमारा गांव जो है डिस्ट्रिक्ट बुलंदशहर यूपी के अंदर पड़ता है, निठारी गांव है, जो कि दिल्ली से करीबन सत्तर बहत्तर किलोमीटर दूर है यहाँ से। तो वहीं पे हमने खेलना शुरू किया और क्रिकेट के लिए मैं दिल्ली भी मैं एडमिशन लिया था। मैंने अगर बात की जाए नाइनटीन एटी सेवन में ग्रेजुएशन के लिए पीजीडीएवी कॉलेज में, लेकिन डेली अप डाउन करता था मैं, गांव से डेली आना और गांव से दिल्ली से डेली वापस जाना, तो बहुत आसान नहीं, आसान जर्नी नहीं होती थी। सुबह चार बजे उठना, रात को नौ साढ़े नौ बजे पहुंचना, तो ये सारी चीज़ें, सारी दिक्कतें झेलनी पड़ती थी। कम से कम दो घंटे ट्रेन की जर्नी करनी पड़ती थी और चालीस मिनट बस की जर्नी करनी पड़ती थी। तो वो एक सिर्फ वही पैशन के लिए लगा रहा। हालांकि कई बार कई बार निराशा भी हुई कि शायद खेलेंगे नहीं खेलेंगे, लेकिन ये था कि कहीं कहते हैं ना कि अंत भला तो सब भला, और वही चीज़ हुई। बाद में हम लोग इंडिया के लिए खेले और एक सपना साकार हुआ कि भारत को जो खेलने का हमने सपना बनाया था बचपन में। जब मैं 99 में दो से छः जनवरी को मैं 99 को टेस्ट मैच खेला था अगेंस्ट न्यूजीलैंड, और वो भी न्यूजीलैंड के अंदर, हैमिल्टन के अंदर। अगर बात की जाए घर में शेयर करने की, तो घर में उस वक्त फ़ोन ही नहीं थे हमारे पास, तो घर में तो शेयर करने का कोई मामला बनता ही नहीं था। सिर्फ यही था कि वहाँ पे जब हमें शाम को बताया गया टीम मीटिंग में कि आप जो है कल टेस्ट मैच खेल रहे हो, तो बस उस टेस्ट मैच की एक खुशी थी कि भाई मैं इंडिया को रिप्रेजेंट करने जा रहा हूँ। और नवजोत सिंह सिद्धू मेरे रूममेट होते थे, तो उनके बाद साथ कुछ चीज़ें शेयर करी, क्योंकि उनको एक्सपीरियंस था, वो पहले इंडिया के लिए खेल चुके थे, तो उनसे कुछ चीज़ें मैं शेयर कर रहा था कि किस तरह से लगता है, कैसा लगता है, क्योंकि फर्स्ट टाइम मैं इंडियन टीम के साथ टेस्ट क्रिकेट खेलने के लिए ग्राउंड में जाऊँगा, तो थोड़ा रहता है, थोड़ा नर्वसनेस रहती है अंदर से, थोड़ा वो फीलिंग आ रही होती है कि भाई कल क्या होगा, कैसे होगा, क्योंकि उसमें कमेंटेटर भी सुनील गावस्कर थे, रवि शास्त्री थे, संजय मंजरेकर थे, तो कहीं ना कहीं लग रहा था ये लोगों की भी नज़र मेरे ऊपर रहेगी, तो एक थोड़ा सा नर्वसनेस ज़रूर रहती है जब आप ग्राउंड में उतरते हैं। लेकिन ये था कि हाँ, फीलिंग इसलिए अच्छी आती है कि आप जो एक जो आपने एक मुकाम तय किया था उस मुकाम पे आप पहुंच रहे होते हैं और वहाँ पर आप उस अपने देश को रिप्रेजेंट कर रहे हो। सबसे बड़ी खुशी है कि आप अपने कंट्री को, अपने देश को रिप्रेजेंट कर रहे होते हो। इससे बड़ी खुशी लाइफ में मुझे लगता है कुछ और होती नहीं है एक खिलाड़ी के लिए। सबसे पहले मैं यही चाहूँगा, देखिए हार्ड वर्किंग होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप मेहनती हैं, मेहनत फास्ट बॉलिंग में सबसे बड़ी बात है कि आप आपको कहते हैं ना एक लेबर क्लास मानी जाती है। फास्ट बॉलिंग का मतलब ही हो जाता है कि आप लेबर क्लास है, क्योंकि वहाँ पर आपको आना है, मेहनत करनी है, दौड़ के बॉल फेंकना है, सही ना। उस पर आपको कहीं चौका पड़ गया, फिर बॉल वहाँ से आती है, फिर आपको दोबारा वही प्रक्रिया अपनानी है। तो ये है कि आप में वो लेबर करने का मादा ज़रूर होना चाहिए, लेबर करने का आप में एक जज्बा होना चाहिए, तभी एक बार बड़े फास्ट बॉलर बन सकते हैं। कोई ये नहीं है कि आप आसानी से एसी में रह करके बैठे हुए हैं, धूप में भी नहीं जाना चाहते कि फिर फास्ट बॉलर बन जाएंगे। आपको मेहनत करनी है अपनी बॉडी के ऊपर, अपने को अपने को मजबूत भी बनाना है ताकि आप तेज़ गेंदबाजी कर सकें। उसके लिए आपके लिए स्पीड वर्क भी चाहिए, आपको स्ट्रेंथनिंग भी चाहिए, आपको आपको आपके अंदर स्टेमिना भी होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें मिलकर के एक फास्ट बॉलर बनाती हैं।
क्योंकि आपने देखा होगा बैट्समैन तो थोड़ा सा अनफिट हो तो भी चल जाता है, लेकिन आप फास्ट बॉलर आप फास्ट बॉलर जो है उसको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फिट होना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि आप फास्ट बॉलिंग फिटनेस के बिना नहीं कर सकते। तो ये सारी चीज़ें एक फास्ट बॉलर को ज़रूर होनी चाहिए। देखिए डोंट्स में यही है कि देखिए नॉर्मली क्या है कि आजकल के बच्चे जो जो कहते हैं स्पोर्ट्स की तरफ इसलिए आते हैं कि बच्चे दूसरे कोई आ, इस तरह की ऐपबाजी ना करें। एक तो दूसरी चीज़ है कि एक जैसे आजकल कोल्ड ड्रिंक है, ये है वगैरह वगैरह, जो चीज़ें आपको ठीक नहीं बैठती आपके सेहत के लिहाज से, तो वो चीज़ें ना करें। आप अच्छी डाइट खाएं, आप प्रॉपर डाइट खाएंगे तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि वो जो है आपकी बॉडी के लिए ज़्यादा बेहतर रहेगी। और कोई ऐसा नहीं कि बहुत महंगी डाइट खानी है आपको, नॉर्मली डाइट जैसे चना है, बादाम है या और दूसरी चीज़ें, दालें हैं। अगर आप, क्योंकि श्रीनाथ की बात की जाए, श्रीनाथ देखिए एक वेजिटेरियन ही फास्ट बॉलर थे, वो वो कुछ अंडा वगैरह नॉन वेज भी नहीं खाते थे। तो ऐसा नहीं कि कई बार हमारे दिमाग में ये डाल दी जाती है कि आपको नॉन वेजिटेरियन होना ज़रूरी है। तो कई फास्ट बॉलर ऐसे भी रहे जो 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 नॉन वेजिटेरियन भी नहीं थे, वेजिटेरियन की ही वो को इस्तेमाल करते थे और उसके बाद बड़े फास्ट बॉलर बने। टीम इंडिया के लिए मैसेज मेरा यही है कि देखिए बहुत अच्छे मुकाम पे पहुंच गए हैं सेमीफाइनल की, मैं उनको अभी न्यूजीलैंड के साथ भिड़ना है और मुझे लगता है कि न्यूजीलैंड अगर ऑन पेपर बात की जाए तो भारत के मुकाबले उतनी मजबूत टीम नहीं मानी जाती, लेकिन फिर भी क्रिकेट में किसी भी चीज़ को इतना हल्के में नहीं लेना चाहिए। तो मैं तो ये चाहता हूँ कि वो लोग जिस तरह से जिस रिदम के साथ खेलते आ रहे हैं उस रिदम के साथ खेलें और भारत को, भारत के लिए world cup जीतें, क्योंकि भारतीय फैंस बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं कि जो world cup है एक बार फिर भारत में आए, तो उस पर वो खरे उतरें और जो जब उनका फाइनल हो तो फाइनल में वो एक अच्छी जीत हासिल करके भारत के दर्शकों को, भारत के फैंस को, भारत अपने देश को का नाम रोशन करें।